दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gautam online study YouTube channel पे। प्राथमिक शिक्षक वर्ग 3 से रिलेटेड बहुत सारे हमारे पास कमेंट्स आ रहे थे कि सर इसके बारे में बताइए, कुल पद कितने रहेंगे या कितने फॉर्म अभी तक भरे गए हैं, ये सिर्फ पात्रता परीक्षा है या इससे आपके जॉब भी मिलेगी। तो इस सब इन सभी जो आपके क्वेश्चंस का आपको आज जवाब मिलने वाला है। लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी एक एक क्वेश्चंस। और जो भी आपके और भी डाउट हो इस वैकेंसी से रिलेटेड, आपके शिक्षक वर्ग 3 से रिलेटेड, आप सभी कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। सभी कमेंट्स का आपके रिप्लाई किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। और ये आपके 5 फरवरी जो आपके लास्ट डेट आप सभी को पता है कि 4 फरवरी थी, तो लास्ट डेट आपके एंड होने के बाद अब आपको ये जानकारी आज हम देने वाले हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर जरूर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। देखिए सबसे पहले हम आपके लिए जो क्वेश्चन आपका आया था कि सर कितने फॉर्म भरे गए हैं इसमें आपकी जो पात्रता परीक्षा है 2020, तो ये देखिए आप इसमें नाम देख रहे हैं कि पात्रता परीक्षा, प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 के लिए जो 26 दिन में डेट भी बढ़ाई गई कई बार, तो 26 दिन में 6 लाख से ज़्यादा आवेदन हुए हैं। 26 दिन में 6 लाख से ज़्यादा आवेदन हुए हैं आपकी पात्रता परीक्षा 2020 के लिए जो वर्ग 3 में। आखिरी दिन जो आपकी लास्ट डेट थी, आखिरी दिन भी आपके 14,000 से ज़्यादा आवेदन हुए, लेकिन कितने पदों पर होगी भर्ती अभी कोई भी इसके बारे में तय नहीं है कि कितने पदों पर यह भर्ती होने वाली है। देखिए लास्ट तक आप देखिएगा, इसमें और भी बहुत ज़्यादा जानकारी जो ज़रूरी है आपके लिए इसमें है। क्या देखिए 3 बार बढ़ चुकी आवेदन की तारीख, अप्रैल में होगी इसकी परीक्षा, ठीक है। देखिए प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा अप्रैल में ली जाने वाली प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 के लिए आवेदन करने की जो अंतिम तारीख मंगलवार को खत्म हो गई है। आखिरी दिन 14,000 से ज़्यादा आवेदन पहुंचे, लेकिन अभी तक पदों की संख्या घोषित नहीं की गई है और 10 जनवरी से इसके लिए आवेदन करने की प्रक्रिया शुरू की गई थी। बोर्ड जो है 3 बार आवेदन करने की अंतिम तारीख भी बढ़ा चुका। और स्कूल शिक्षा मंत्री जो डॉक्टर प्रभुराम चौधरी का कहना है कि शिक्षा के जो अधिकार है कानून के प्रावधानों पर अमल किया जा रहा है। निजी स्कूलों के शिक्षक बनने के लिए भी पात्रता परीक्षा पास करनी होगी, तो पात्रता परीक्षा के बाद ही पदों की संख्या का निर्धारण हो सकेगा। तो सबसे पहले तो ये आपकी पात्रता परीक्षा होगी, उसके बाद पदों की संख्या का निर्धारण हो सकेगा। यहाँ भी ये आपका डाउट क्लियर हो गया। भर्ती के बाद वक्त हो सकती है आयु को लेकर परेशानी। देखिए प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए पहले न्यूनतम आयु जो थी 21 वर्ष तय की गई थी। युवाओं ने इस पर आपत्ति जताई तो स्कूल शिक्षा विभाग ने यह प्रावधान खत्म कर दिया था। लेकिन इसके साथ ये भी कहा जाता था कि भर्ती के समय सामान्य प्रशासन विभाग के प्रचलित नियम प्रभावशील होंगे। पीबी परीक्षा नियंत्रक ए के एस भदौरिया ने बताया कि अंतिम तारीख तक छः लाख से ज़्यादा आवेदन पहुंचे हैं। फिर देखिए इसमें एक बात और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि लंबित जो अनुकंपा नियुक्ति मामले भी निपटाए जाएंगे। तो स्कूल शिक्षा विभाग में लंबित अनुकंपा नियुक्ति के मामले भी इसी परीक्षा के बाद निपटाए जाएंगे और इसकी वजह यह है कि यहाँ विभाग ने शिक्षा के अधिकार कानून का हवाला देते हुए निर्देश दिया है कि अनुकंपा नियुक्ति के लिए पात्रता परीक्षा पास करनी जरूरी होगी। अब ये आपके साथ ही साथ इसमें यह भी जानकारी जुड़ी हुई है कि उच्च और माध्यमिक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू 20 फरवरी तक जारी होगी Merit List. तो Merit List जहाँ तक है आपके यहाँ पे जारी हो गई है। अब देखिए विभाग द्वारा अभी की जा रही है डब्ल्यू एस कैटेगरी के उम्मीदवारों की एंट्री। तो इसमें आप देखेंगे कि स्कूल शिक्षा विभाग ने उच्च माध्यमिक एवं शिक्षक पात्रता परीक्षा जो आपके जो माध्यमिक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है, इसके बाद स्कूलों को बाईस हज़ार शिक्षक मिल जाएंगे। यहीं उच्च माध्यमिक एवं माध्यमिक शिक्षक पदों की Merit List बीस फरवरी तक जारी होने की संभावना है। स्कूल शिक्षा विभाग ने इन पदों पर काउंसलिंग प्रक्रिया पिछले महीने ही शुरू कर दी थी और इसके लिए विभाग द्वारा भी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की एंट्री की जा रही है। वजह यह है कि इन पदों के लिए ली गई पात्रता परीक्षा के समय सामान्य वर्ग के दस फीसदी आरक्षण का प्रावधान नहीं हो सका था, ठीक है, इसलिए अभी ये वर्क चल रहा है। फिर इसमें देखेंगे स्कूल और शिक्षकों की यह है मैदानी असलियत, तो इसमें आप देखेंगे प्राथमिक कितने पद हैं और high school, higher secondary school, ये सभी पद कितने खाली हैं, ठीक है। इसमें आप ये बात भी ध्यान दीजिए कि फिर भी खाली रहेंगे पद, ये भी इसमें कहा गया है। विशेषज्ञ कहते हैं कि इस भर्ती के बाद भी प्रदेश के गाँवों के स्कूलों में शिक्षकों के करीब पचास हज़ार, पंद्रह हज़ार पद खाली रह जाएंगे और इसकी दो वजह है, पहली 2013 के बाद से शिक्षकों की भर्ती नहीं हुई, दूसरी पिछले साल ऑनलाइन तबादला प्रक्रिया में गाँवों के स्कूलों के शिक्षकों ने शहरों में ट्रांसफ़र करा लिया है, ठीक है। अब देखिए ग्रामीण स्कूलों में भर्ती की कार्ययोजना बना रहे हैं, तो पिछले सरकार ने लंबे अंतराल तक भर्ती नहीं की और हमारी सरकार ने तो भर्ती शुरू कर दी है। तो ग्रामीण अंचलों के स्कूलों में भी शिक्षकों को पदस्थ करने के लिए कार्ययोजना बनाई जा रही है और प्रदेश में कहीं भी शिक्षकों की कमी नहीं होगी, ये कहना है आपके डॉक्टर प्रभुराम चौधरी स्कूल शिक्षा मंत्री का। तो ये जानकारी आज निकल के आ रही है, तो आप सभी ने अगर नहीं देखा था तो इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिल गई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। आप सभी के लिए वर्ग तीन में वर्ग तीन के प्रिपरेशन के लिए वीडियो भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं, सभी वीडियो को जरूर देखें जितने लोग भी फॉर्म सबमिट किए हैं, एंड वीडियो को शेयर कीजिए। एंड ऐसे ही आप इनको इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहती है हमारे चैनल पे, जो कि सही एंड ऑथेंटिक जानकारी हो। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank You.